कनाडा में दिसंबर 2022 की तुलना में दिसंबर 2023 की रिपोर्ट में दलहनों के उत्पादन, स्टॉक उपलब्धता एवं निर्यात के अनुमानित आंकड़ों में काफी बदलाव देखा जा रहा है। कनाडा में दलहनों के संवर्ग में मुख्यतः मसूर, मटर एवं काबुली चना का उत्पादन होता है। आधिकारिक रिपोर्ट के अनुसार दिसंबर 2022 में कनाडा में मसूर का पिछला बकाया स्टॉक 2.23 लाख टन आंका गया था, जो दिसंबर 2023 में 1.46 लाख टन रह गया। इसी तरह मसूर का उत्पादन भी 2022 से 23 सीजन के 23 लाख टन से घटकर 2023 से 24 के सीजन में 16.71 लाख टन पर सिमटने की संभावना व्यक्त की गई। बकाया स्टॉक उत्पादन एवं आयात के साथ मिलाकर मसूर की कुल उपलब्धता पिछले सीजन के 25.70 लाख टन से घटकर इस बार 18 से 80 लाख टन पर सिमट जाने का अनुमान लगाया गया है, जिससे निर्यात में भी स्वाभाविक रूप से गिरावट आ जाएगी। लेकिन इसका बकाया अधिशेष स्टॉक पचानवे हजार टन से बढ़कर एक दशमलव शून्य शून्य लाख टन पर पहुंचने की उम्मीद है। जहां तक मटर का सवाल है तो इसका पुराना स्टॉक तीन दशमलव तीन नौ लाख टन से बढ़कर चार दशमलव नौ सात लाख टन पर पहुंचा, लेकिन घरेलू उत्पादन चौंतीस दशमलव दो तीन लाख टन से घटकर छब्बीस दशमलव शून्य आठ लाख टन पर सिमट गया। इसकी कुल उपलब्धता भी सैंतीस दशमलव आठ शून्य लाख टन से घटकर इकतीस दशमलव पाँच शून्य लाख टन पर सिमट जाने का अनुमान है, जिससे इसके निर्यात में स्वाभाविक रूप से गिरावट आ जाएगी। लेकिन बकाया अधिशेष में बढ़ोतरी होने की संभावना है। कनाडा में काबुली चना का पुराना स्टॉक तो एक दशमलव पाँच चार लाख टन से लुढ़ककर चौबीस हजार टन पर सिमट गया, मगर इसका उत्पादन एक दशमलव दो आठ लाख टन से सुधरकर एक दशमलव चार दो लाख टन पर पहुंचने का अनुमान है। इसके बावजूद काबुली चना की कुल उपलब्धता तीन दशमलव एक एक लाख टन से घटकर एक दशमलव नौ पाँच लाख टन पर सिमटने की संभावना है, जिससे इसके निर्यात में गिरावट आएगी और इसका बकाया अधिशेष स्टॉक भी घट जाएगा। Bureau report, Market Times TV.